दोस्तों पाँच से सात मिनट की वीडियो है, पूरा देख लेना, क्या पता यह वीडियो आपको NMMS एग्जाम पास करवा दे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वह कौन सी इमारत थी जो सर्वप्रथम पूरी संगमरमर की बनी हुई थी? ऑप्शन नंबर ए अतमादुद्दौला का मकबरा। क्वेश्चन नंबर बावन, मियां मीर कौन थे? ऑप्शन नंबर ए सूफी संत। तो दोस्तों मियां मीर सूफी संत थे। क्वेश्चन नंबर तिरपन, दूत क्रीड़ा पर प्रतिबंध किसने लगाया? ऑप्शन नंबर स जहांगीर। क्वेश्चन नंबर चौपन, सर्वप्रथम किस शासक द्वारा बालिका वध को पूर्णतया विराम दे दिया गया? ऑप्शन नंबर ब जहांगीर। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पक्का आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो दोस्तों जल्दी से इन क्वेश्चनों को रट दीजिए। क्वेश्चन नंबर पचपन, कौन सा चित्रकार जहांगीर कालीन नहीं था? ऑप्शन नंबर द दसवंत। यानी दोस्तों जहांगीर के समय में कौन सा चित्रकार नहीं था? तो इसमें आएगा दसवंत। अगर वह पूछे कि कौन सा चित्रकार जहांगीर कालीन के समय में था, तो यहाँ पे आएगा मसूर, विशनदास, गोवर्धन। तो दोस्तों आप इन क्वेश्चनों को कई तरीकों से याद कर सकते हैं, आपका क्वेश्चन किसी भी स्टेप में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर छप्पन, कौन सा यूरोपीय यात्री जहांगीर के समय में नहीं आया? ऑप्शन नंबर स वर्नियर। और पूछे अगर आया था तो Hawkins, sir Thomas Roe, de Laet. Question number सत्तावन, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। तो दोस्तों इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी दोस्तों अ का एक है और ब का दो, यानी यह सही मिलान है। Sir Thomas Roe Jahangir, Ralph Fitch Akbar, Vernier Aurangzeb कालीन, डिलेट जहांगीर। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको विज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं जो आपके एग्जाम में देखने को पक्का मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठावन देखते हैं। इस स्मारक पर यह कथन लिखा गया है, काश मैं अपनी प्रेयसी का मुख एक बार और देख पाता तो मैं खुदा को मौत के दिन तक धन्यवाद देता। ऑप्शन नंबर स अनारकली का मकबरा लोहार। क्वेश्चन नंबर उनसठ, जहांगीर के काल में कौन से चित्रकार ने आदमी और पशु के जीवंत चित्र बनाने में महारत हासिल की थी? ऑप्शन नंबर स उस्ताद मंसूर। क्वेश्चन नंबर साठ, सेना में दो अस्पा और सह अस्पा पद का चलन किसने शुरू किया था? Option number A Jahangir. Question number इकसठ, सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने अंग्रेजों को सूरत में फैक्ट्री खोलने का फरमान जारी किया? ऑप्शन नंबर ब जहांगीर। क्वेश्चन नंबर बासठ, पहला सम्राट कौन था जिसने अपने सिक्कों पर अपनी मूर्ति खुदवाई? ऑप्शन नंबर वे जहांगीर।
क्वेश्चन नंबर तिरसठ, छापामार युद्ध प्रणाली से संबंधित कौन नहीं था? ऑप्शन नंबर दे उदय सिंह। अगर वह पूछ ले कि छापामार युद्ध प्रणाली से संबंधित कौन कौन है, तो यहाँ पे आएगा राणा प्रताप, शिवाजी, चंद्रसेन। तो क्वेश्चन नंबर चौसठ, क्वेश्चन नंबर चौसठ, अकबर के सामाजिक सुधारों में कौन सा सुधार नहीं था? ऑप्शन नंबर दे जुआ पर रोक, सती प्रथा पर रोक लगाई थी, विधवा विवाह को कानूनी मान्यता दिलवाई, मदिरा की बिक्री समिति। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पैंसठ, बामन पंडित था। ऑप्शन नंबर ए व्याकरणाचार्य। क्वेश्चन नंबर छियासठ, अबला बाबा निर्धनों का मित्र के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर वे आदिल शाह द्वितीय। क्वेश्चन नंबर सतासठ, चार मीनार बनाई थी। ऑप्शन नंबर बे कुली कुतुब शाह ने। क्वेश्चन नंबर अठासठ, देहशाला प्रणाली किससे विकसित हुई? ऑप्शन नंबर बे जाबती। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, रूम चित्रकला माट्रेट पेंटिंग किसके काल में विकसित हुई? ऑप्शन नंबर ए अकबर के काल में। क्वेश्चन नंबर सत्तर, जहांगीर ने निम्न में से किस चित्रकार को ईरान के शाह के यहाँ छाया चित्र बनाने के लिए भेजा था? ऑप्शन नंबर से बिशन दास चित्रकार को। देखते हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। तो दोस्तों अगर आप वीडियो को मिस कर देंगे तो क्या पता जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा वो भी मिस हो जाए, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखें। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, हिंदू, चीनी एवं ईरानी शैलियों का समन्वय किस मुगल शासक के समय हुआ? Option number A Akbar. Question number बहत्तर, पंसी ब्राउन ने वास्तुकला का हीरा किसे कहा? ऑप्शन नंबर द तुर्की सुल्ताना का महल। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत ज्ञानदेव एवं नामदेव निम्न में से किस राज्य के थे? Option number the Maharashtra. Question number चौहत्तर, ताजमहल उदाहरण है। ऑप्शन नंबर से भारत फारस की शिल्पकला। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, वह कौन सा मुगल शासक था जिसने उर्दू को प्रोत्साहन दिया था? ऑप्शन नंबर स मोहम्मद शाह। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, मुगल शासनकाल में निर्मित निम्नलिखित इमारतों का सही काल क्रम बताइए। ऑप्शन नंबर अ, तो दोस्तों यहाँ पे है पहले आएगा दोस्तों बुलंद दरवाजा। तो दोस्तों सबसे पहले बुलंद दरवाजा बनाया गया, उसके बाद दोस्तों सिकंदरा, उसके बाद दोस्तों अतमादुद्दौला का मकबरा बना था और लास्ट में बना था ताजमहल। तो दोस्तों इस क्रम को आपको याद भी रखना है।
क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, किस मुगल शासक ने मासिक वेतन देने की प्रथा शुरू की? ऑप्शन नंबर स शाहजहां। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, पहला मुगल सम्राट कौन सा था जिसने संस्कृत को राज्याश्रय दिया था? ऑप्शन नंबर अ अकबर। क्वेश्चन नंबर उन्यासी, गंगा लहरी पुस्तक लिखी थी? ऑप्शन नंबर अ जगन्नाथ पंडित ने। क्वेश्चन नंबर अस्सी, आगरा के किले में अकबर ने कौन सी इमारत बनवाई? ऑप्शन नंबर वे जहांगीर महल। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, यदि मैं किसी गलत कार्यों के लिए दोषी रहूंगा तो अपने खिलाफ भी फैसला कर सकता हूं, किसने कहा था? ऑप्शन नंबर डी जहांगीर ने। क्वेश्चन नंबर बयासी, निम्न भाषाओं में से किस भाषा को मुगल बादशाहों ने राज्य भाषा बनाया? Option number A Persian. Question number तिरासी, मुगलों और मराठों के बीच संघर्ष किसके राज्यकाल में आरंभ हुआ? ऑप्शन नंबर से शाहजहां। क्वेश्चन नंबर चौरासी, मलिक अंबर था? ऑप्शन नंबर से अहमदनगर का अफ्रीकी मंत्री। क्वेश्चन नंबर पचासी, शाहजहां का कौन सा पुत्र औरंगजेब के साथ था? ऑप्शन नंबर से मुराद। क्वेश्चन नंबर छियासी, उपनिषदों का अनुवाद पारसियन में किसके द्वारा कराया गया? Option number A Dara Shikoh. Question number सतासी, शाह जहानाबाद की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ अठतीस में। क्वेश्चन नंबर अठासी, निम्नलिखित मुगल सम्राटों में निर्माताओं का राजकुमार कौन कहलाता है? ऑप्शन नंबर द शाहजहां। तो दोस्तों ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिए। क्वेश्चन नंबर नवासी, दारा शिकोह किस संप्रदाय का अनुयायी था? ऑप्शन नंबर ए चिश्ती संप्रदाय। क्वेश्चन नंबर नब्बे, शाहजहां द्वारा अपनी प्रिय बेगम मुमताज को प्रारंभ में दफनाया गया था। ऑप्शन नंबर स बुरहानपुर में। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, शाहजहां के समय तीन प्रमुख गायक थे, निम्न में से कौन सा नहीं था? ऑप्शन नंबर बी मतीराम नहीं था, रामदास था, महापात्र था, जगन्नाथ था। ये तीन गायक थे लेकिन मतीराम नहीं था। क्वेश्चन नंबर बानवे, निम्न इतिहासकारों में से किसने शाहजहां के काल को स्पष्ट तथा मुगल काल का स्वर्ण काल कहा है? ऑप्शन नंबर the S R Sharma. Question number तिरानवे, दिल्ली सल्तनत में फिरोज तुगलक के बाद नहरों से पानी की आपूर्ति पर ध्यान देने वाला मुगल शासक कौन था? ऑप्शन नंबर the Shahjahan.
क्वेश्चन नंबर चौरानवे, धर्मांधता और अनादरता का अग्रदूत शासक था? Option number B Shahjahan. Question number पचानवे, संगमरमर का स्वप्न किसे माना जाता है? ऑप्शन नंबर है ताजमहल को। क्वेश्चन नंबर छियानवे, ऐसा कौन सा एकमात्र मुगल शासक था जो मद्यपान नहीं करता था? ऑप्शन नंबर ब अकबर। क्वेश्चन नंबर सतानवे, किसके द्वारा सम्राट अकबर की हड्डियों को कब्र से निकालकर जला दिया गया था? ऑप्शन नंबर ए जाटों द्वारा।